विद्यादर नगर से अब चुनाओं लड़ेंगे कैसा एक नया जो है टार्गिट मिला है अब विद्यादर नगर वैसे तो मैं जैपूर की बेटी ही हूँ जैपूर की हूँ और इस बार जैपूर की जनता की सिर्वा करने का मुझे अफसर पाटी ने दिया है और विल्कुल अपनी तरफ से पूरा प्यास करूं जैप हम सांसदों को टिगिट दिया है इस बार पहला प्रियोग है इस तरह का कि Sapter को साथ सांसदों सांसदों उता रहे क्या लगता है कि इस तरह से मुकाबला हो पाए है दुझा विधंवां सब्सक्राइब करते हैं क्या उता है जहां जहां भी पार्टी ने उचित संझा है, महां पर उस प्रतियाशी को उता रहा है, जाहे वो सांसद है या पार्टी के कोई पददिकारी हो, यह तो पार्टी का डिसिजन होता है, संगठन का सबका मिलकर एक निर्ने किया गया है, और बिल्कुल मैं मानती हूँ जो पार्टी न मुझे लगका एक MLA के जिम्मेदारी सबसे ज्यादा होती है, कि स्थानिय मुद्दी क्या है, उनको उठाना, उनके बारे में क्या एक विजिन के साथ में उनके बिल्कुल बीच में जाओंगी, उसके अलावा जो हमारे राज्ये में जिस तरह से कानून विवस्ता बिगड अब यह दो एक ही लिस्ट आईए, अभी तो और लिस्टे आएंगी, मुझे महिनाओं को जो एक अधिकार दिया है, महिनाओं को इतना बड़ा जो एक बर्दान मेला है, जो मोधी सब्सकार दिया है, महिनाओं उनका धन्यवाद करें, उतना कम हो तो इतना बड़ा काम हों और लिस्ट रूट से महिनाओं को संगठे में भी हमेशा जिम्मेदारी मिलती है, और अभी चुनाओं लड़ने की समय की जिम्मेदारी मिलती है, क्या आपको लगता था कि विध्यानगर सीट से ही आप कि दावेदारी रहेगी और उसको लेकर या पिर पार्टी का फेसला ह है, मैं पूरी तरह से अपनी पूरे एफ़र्ट से वो काम फुरती है, क्या लगता है, अभी जो अभी साथ सांसद हो दा रहे हैं, इनसे कितना फाइदा मिलेगा बीजेपी को, मैंने जैसे कहा कि फाइदा कि जितने भी प्रत्याशी है, उन सभी का बहुत अच्छा पर्च अच्छा पैरि शुची थिरिए, क्या लगता है कि कितने सीटों पर आप बीजेपी यहां पर जीतेलनी की सम्भावना आए, कितने समय शापी है, बीजेपी बहुत मजबूत है और हमारी फोल बहुंद से सरकार बढ़िए मारी जीति है, जीति हैं, जिया को खास है है, अग झाल झाल